Side and I again welcome you on my YouTube channel that is Amar Jyoti Knowledge. और आज हम बात करेंगे हमारी indian air force है A N thirty two transport aircraft को रिप्लेस करिए C-295 से। लेकिन इसमें सबसे बड़ी बात क्या होगी कि इसमें फर्स्ट टाइम प्राइवेट प्लेयर है उसको इंडल्ज किया जाएगा। और ये प्राइवेट प्लेयर दो कौन कौन से हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे सबके favourite Tata plus Airbus, that is the Spanish company. और ये 295 है, काफ़ी अच्छा एयरक्राफ्ट, एयरक्राफ्ट है जो ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है, और ये लड़ाई के दौरान में या सिंपल वे में भी सामान और आर्मी को लाने और ले जाने में काफ़ी हेल्प करेगा। और Indian coast guard plus Indian navy दोनों ने ही इसको खरीदने में अपनी दिलचस्पी दिखाई है। और दूसरा है, इस एयरक्राफ्ट के अंदर चाहे कोई डैमेज स्ट्रिप है, चाहे जैसी भी स्ट्रिप हो, अगर हल्की डैमेज स्ट्रिप भी है तो उसमें भी ये अपना काम करेगा। और इसका लेने का और बनाने का मेथड क्या होगा, C two nine five, C two nine five sixteen तो बाहर बनेंगे और 40 इंडिया के अंदर ही बनेंगे, यानी टोटल 56 एयरक्राफ्ट लिए जाएंगे। और 40 को, 40 को कहाँ बनाया जाएगा, वडोदरा के अंदर इन गुजरात। और अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, make India, buy India, buy Indian, इनसे ऊपर उठ के मेक फॉर द ग्लोबल की तरफ जा रही है, ताकि हमारे यहाँ पे असेंबल हो, हमारे यहाँ पे बने और हमारे फॉरेन ट्रेड ज़्यादा बढ़े, जिससे हमारी फॉरेन करेंसी ज़्यादा अच्छी हो। क्योंकि एक बार वी के सिंह जनरल साहब ने बोला था कि हमारा जो इम्पोर्ट है हथियारों का वो 70% है और हम केवल होममेड 30 बनाते हैं, 30% बनाते हैं, तो ये उल्टा होना चाहिए। अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उसी की तरफ जा रही है धीरे धीरे करके, क्योंकि इस C-295 एयरक्राफ्ट को कुछ और अदर एयरफोर्स या नेवीज भी यूज़ कर रही है। सबसे पहले Polish air, royal Canadian air force और Spanish air and space force, ये सभी को, सभी इस एयरक्राफ्ट को यूज़ करती हैं। और एक टाइम पे ये 5 टू 10 टन से भी ज़्यादा का लोड ले के जा सकती हैं और एक टाइम पे 81 मैन्स को ये ला और ले जा सकती हैं। तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। If you like it please like, share and subscribe. Thank you so much and have a nice day.